Hello my dear students, welcome to the MS Science Academy. मैं हूं मीनू श्रीवास्तव और आज हम डिस्कस करेंगे microbiology के अंदर स्कोप के बारे में। अभी तक हम हिस्ट्री को पढ़ चुके हैं और हमने देखा कि अलग-अलग साइंटिस्ट उसमें बहुत अलग-अलग तरीके से कंट्रीब्यूट किया microbiology को बढ़ाने के लिए। तो आज हम डिस्कस करते हैं स्कोप ऑफ द microbiology के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं स्कोप ऑफ microbiology. सबसे पहले स्कोप ऑफ microbiology के अंदर अगर हम देखें या किसी भी ब्रांच के अंदर अगर हम देखें तो बेसिकली स्कोप का मतलब क्या होता है। स्कोप का मतलब होता है कि आप उस किसी भी चीज़ से या किसी सब्जेक्ट से क्या ले सकते हैं उसकी डिटेल नॉलेज के बाद, ठीक है। तो what can we get after having detail information और नॉलेज ऑफ इट। तो स्कोप्स को हम कैसे, भाई स्कोप बेसिकली क्या है, किसी सब्जेक्ट के बारे में आपने बहुत डिटेल नॉलेज ले ली है, अब उसको आप वाइड लेवल पे जो है स्प्रेड कर सकते हैं, वाइड लेवल पे यूटिलाइज कर सकते हैं, ठीक है। तो वो चीज़ होती है उसका स्कोप। तो इसको हम ले सकते, लिख सकते हैं स्कोप मीन्स। तो स्कोप मीन्स क्या है, what can we get, what can we get और received after having received after having after having detailed knowledge detailed knowledge of it, detailed knowledge of it or any kind of subject. तो ये है स्कोप। अब बेसिकली microbiology का स्कोप अलग-अलग एस्पेक्ट में है, या ये कह सकते हैं कि हम microbiology का ऐसा कौन सा एस्पेक्ट है जिसमें इसका, आ, आ, इसका स्कोप नहीं बनता है, क्योंकि microorganism सभी जगह हैं तो सभी जगह इसकी बात होनी चाहिए। तो इसको हम इस तरीके से डिवाइड कर सकते हैं, कुछ स्पेसिफिक एस्पेक्ट जिन पे आपके क्वेश्चंस बनते हैं उन पर हम इसकी बात कर सकते हैं। जैसे सबसे पहले फूड, बिल्कुल फूड में इसकी बात कर सकते हैं। बैक्टीरिया, फूड के अंदर अलग-अलग एस्पेक्ट या अलग-अलग जो है microbiology के अंदर हम देखते हैं कि वो microorganism की स्टडी करते हैं जो कि फूड को ख़राब करते हैं, कंटामिनेट करते हैं, ऑल्टर करते हैं। इसके अलावा फूड जो है जनरेट भी करते हैं, बनाते भी हैं। फॉर एग्जाम्पल, एक बचपन से आप लोग इसका एग्जाम्पल पढ़ते आए हैं, जैसे ईस्ट का। ईस्ट क्या है आपका, Saccharomyces cerevisiae. अब ये जो है ये बेसिकली आपका ब्रेड, आपका dhokla, idli, ये सब बनाने में यूज़ होता है। इवन ईस्ट को अल्कोहल फर्मेंटेशन के रिस्पॉन्स में भी, प्रोसेस में भी यूज़ किया जाता है। तो फूड इसका एक स्कोप हो गया। दूसरा अपन agriculture, agriculture में भी हम उन आ, कह सकते हैं आ, जो microorganism हैं उनको स्टडी करते हैं जो कि क्रॉप को ख़राब करते हैं, ऑल्टर करते हैं, उसमें डिजीज़ प्रोड्यूस करते हैं। इसके अंदर अलग-अलग वायरस, बैक्टीरिया ये सब होते हैं। लेकिन इसके अलावा कुछ ऐसे बैक्टीरियाज भी हैं जो कि एग्रीकल्चर एस्पेक्ट से बहुत उपयोगी हैं या बहुत यूज़फुल हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आपका नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए राइजोबियम, नाइट्रोबैक्टर, नाइट्रोसोमोनास ये आपकी soil fertility को बढ़ाते हैं। इसके अलावा जो होता है कि एग्रीकल्चर के अंदर bacillus subtilis, bacillus subtilis, bacillus rhamnosus, ये आपका putrefying बैक्टीरियाज है। अब ये आपका एग्रीकल्चर हो गया। एग्रीकल्चर में इसके अलावा कई सारे ऐसे microorganisms हैं जो कि ट्रांसजेनिक प्लांट्स को जनरेट करते हैं। ट्रांसजेनिक प्लांट्स क्या होते हैं वो अभी हम डिटेल में समझेंगे, पर बेसिकली जो है एग्रीकल्चर साइंस में भी microbiology का scope है। अब उसके बाद थर्ड जैसे environment, environment के अंदर अपन क्या क्या देख सकते हैं। environment में सराउंडिंग में सभी जगह microorganisms हैं, जैसे आपका blue green algae, cyanobacteria, Nitrosomonas, nitrobacteria और यह आपका जो putrefying बैक्टीरियाज है बैसिलस रेमोसस, बैसिलस सबटिलिस, ये सब आपके environmental जो है हमारे सराउंडिंग environment में जो है lactobacillus, ये सारा आपका क्या है सराउंडिंग बैक्टीरियाज है जो कि आपके इन्वायरमेंट्स के थ्रू आपसे इंटरेक्ट करते हैं। इसके अलावा मेडिकल, मेडिकल सेक्टर में microbiology का बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस है। क्यों? क्योंकि अगर आपने देखा होगा कि मेडिकल कोई भी टेस्ट आप कराना चाहते हो तो पहले इंस्ट्रूमेंट को पूरी तरीके से स्टरलाइज किया जाता है। क्यों? इवन आप एक इंजेक्शन भी लगवाने जाते हैं तो पहले वो आपके सरफेस को जो है स्टरलाइज करता है स्पिरिट से। वो बेसिकली क्या होता है, अल्कोहल होता है। तो वो क्यों कर रहा है, क्योंकि स्टरलाइज क्यों कर रहा है, क्योंकि अगर सराउंडिंग के microorganism वहाँ पर आ गए तो वो सेप्सिस प्रोड्यूस कर सकते हैं, वो उस जगह को गला सकते हैं, ख़राब कर सकते हैं। और अगर वो इंस्ट्रूमेंट को माइक्रो जो है नहीं करेगा स्टरलाइज तो वो जो है microorganism आपकी बॉडी तक चले जाएंगे। तो मेडिकल एस्पेक्ट से तो इसका बहुत ज़्यादा कह सकते हैं scope है। और कई सारे जो माइक्रोबियल डायग्नोस्टिक टेस्ट होते हैं जिसमें हम अलग अलग एंटीबायोटिक का ये देखा जाता है कि उसका कितना डोज ज़रूरी है किसी माइक्रोबियल ग्रोथ को रोकने के लिए, तो वो जो है उसमें उन टेस्ट में भी इसको कह सकते हैं परफॉर्म किया जाता है, वो माइक्रोबियल सिस्टम जो है जनरेट किया जाता है। इसके अलावा जो है मेडिकल एस्पेक्ट से हम उन microorganisms की स्टडी भी करते हैं जो कि डिजीज़ प्रोड्यूस कर रहे हैं। इसके अलावा जो डिजीज़ प्रोड्यूस कर रहे हैं जैसे आपका टीबी है, टिटनेस है, ठीक है, लेकिन इसके अलावा कई सारे ऐसे भी हैं जो कि हम हमारी इम्यूनिटी को बूस्टअप करने के एस्पेक्ट से भी इम्पॉर्टेंट है, तो वो हम देखते हैं immunology scope के अंदर। immunology scope के अंदर क्या होता है आपका कि जो हमारे इम्यून सिस्टम को बूस्टअप करें, तो हमारे इम्यून सिस्टम को बूस्टअप कौन करता है, एंटीबायोटिक्स करती हैं, है ना, एंटीबॉडीज़ करती हैं, वैक्सीन करता है। तो ये सब भी हम किससे जनरेट करते हैं, microorganisms कर, से करते हैं। अभी हम अलग अलग एग्जांपल्स भी देखेंगे। तो उसके बाद जेनेटिक इंजीनियरिंग में भी इसका एस्पेक्ट है और इंडस्ट्रियल पॉइंट ऑफ व्यू से तो बहुत एनलार्ज लेवल पे इसका जो है माइक्रोबियल स्टडी को पढ़ा जाता है। अब सबसे पहले हम बात कर लेते हैं फूड के अंदर। तो स्कोप हमने पढ़ लिया कि स्कोप का मतलब क्या होता है कि कोई डिटेल नॉलेज जो है, जो, जो हमने रिसीव कर ली उसके बाद हम उसको कैसे आगे इम्प्लीमेंट करते हैं। अब सबसे पहले यहाँ पर इस, पहले अगर हम बात करें तो किसके अंदर इसका एस्पेक्ट है, फूड के अंदर। फूड के अंदर we can study in this scope, we can study the micro microorganism को शॉर्ट फॉर्म में मैं एम ओ एस लिख रही हूँ। Microorganism, we can study the microorganism which can alter, which can alter, contaminate और कंटामिनेट और and preparation of the food, preparation of the food में भी यूज किया जाता है, प्रिपरेशन ऑफ फूड इसमें भी यूज किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे आपका क्या है, फूड के अंदर आपका जैसे curd बनाने में या आपका प्रिपरेशन में जैसे आ, आपका bread, bread कंटेनिंग प्रोडक्ट बनाने में, ठीक है। जैसे ब्रेड को करने के लिए कौन सा microorganism लगता है, Saccharomyces cerevisiae, Saccharomyces cerevisiae लगता है। इसके अलावा आपका जैसे ची, चीज़ बनाने में, चीज़ बनाने के अंदर आपका लगता है candida collicosa, candida colliculosa, candida colliculosa. इसके अलावा yoghurt बनाने में भी, yoghurt बनाने में streptococcus, streptococcus थर्मो, थर्मोफाई ये स्पीसीज लगती है, streptococcus thermophilus जो है ये स्पीसीज लगती है आपकी। और आपका soya sauce बनाने में, जैसे soya sauce बनाने में, soya sauce बनाने में जो आपकी स्पीसीज लगती है वो है Enterococcus, Enterococcus ये आपकी स्पीसीज लगती है, ठीक है। तो ईस्ट बनाने में, ठीक है, और curd बनाने में, curd फॉर्मेशन में lactobacillus, lactobacillus. तो ये आपका फूड का स्कोप हो गया। अब हम बात करते हैं agriculture के स्कोप की। agriculture के अंदर यहाँ पर agriculture का जो स्कोप है, हम जानते हैं कि बहुत सारे ऐसे बैक्टीरियाज, ऐसे वायरस और ऐसे फंगस वगैरह होती है जो प्लांट्स को आए दिन ख़राब करते रहते हैं, तो उनको भी हम स्टडी करते हैं। तो इसके अंदर हम स्टडी करते हैं, ये इसका स्कोप है microbes which can contaminate the plants, contaminate और disease the plant, diseased the plant and and increase the production also, and the also study the microorganism which can increase the production, which can increase the production also. तो कई सारे ऐसे बैक्टीरियाज हैं जो कि प्रोडक्शन में इंक्रीज करते हैं। फॉर एग्जांपल इसके लिए सबसे अच्छा बैक्टीरिया है आपका नाइट्रोसोमोनास, जो कि soil fertility को बढ़ाते हैं। soil fertility के लिए बढ़ाने के लिए आपका एंजाइम जो बैक्टीरिया है वो कौन सा है soil fertility के लिए, ये आपका है Nitrosomonas, Nitrosomonas, Nitrobacter, Nitrobacter, Rhizobium, Nitrobacter, Rhizobium, ये आपका राइजोबियम हो गया। तो ये आपका क्या है कि जो एग्रीकल्चर के अंदर है। इसके अलावा कुछ putrefying बैक्टीरियाज भी होते हैं जो कि एग्रीकल्चर स्कोप में करते हैं। putrefying बैक्टीरियाज कौन से होते हैं? Putrefying bacterias, putrefying bacterias, putrefying bacterias के अंदर हम स्टडी करते हैं जैसे आपका Bacillus subtilis, Bacillus subtilis, Bacillus, Bacillus mycoides, Bacillus mycoides, Bacillus subtilis, Bacillus ramosus, Bacillus ramosus, इसकी स्टडी करते हैं हम। इसके अलावा ये जो putrefying बैक्टीरिया है बेसिकली करते क्या है, these convert the protein into ammonium compounds, into ammonium compounds. ये putrefying बैक्टीरियाज होते हैं और ये putrefying बैक्टीरियाज क्या करते हैं, नाइट्रोजन साइकिल को मेंटेन करते हैं कि जो environmental जो अमोनिया का कंसंट्रेशन है उसको मेंटेन करते हैं ये putrefying बैक्टीरियाज। इसके अलावा हम डिस्कस करेंगे एग्रीकल्चरल स्कोप के अंदर ट्रांसजेनिक प्लांट्स का। ट्रांसजेनिक प्लांट्स बेसिकली क्या होते हैं? ट्रांसजेनिक प्लांट्स बेसिकली वो प्लांट्स होते हैं जिनके अंदर इस तरीके का जेनेटिकल ट्रांसफॉर्मेशंस किया गया है जिससे कोई बैक्टीरिया, जिससे कोई आ, कह सकते हैं कि कोई कीड़ा या कोई वायरस अगर उन पर अटैक करता है तो वो ऑटोमेटिकली डीजनरेट हो जाता है और वो प्लांट सेव हो जाता है। तो इस तरह के प्लांट जो होते हैं वो कौन से होते हैं? ट्रांसजेनिक प्लांट्स। और प्लांट्स के अंदर जेनेटिक ट्रांसफॉर्मेशन हम किसकी हेल्प से करते हैं? डिफरेंट काइंड्स ऑफ बैक्टीरियाज की हेल्प से। और वो बैक्टीरियाज होते हैं जैसे E coli, this bacterias are the E coli और एस्चेरिचिया कोलाई, ठीक है। इस तरीके से हम जो है प्लांट्स को ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं एक जेनेटिकल लेवल पे ताकि वो डिजीज फ्री हो सके। तो यहाँ पर हमारे पास एग्रीकल्चरल एस्पेक्ट का भी स्कोप आता है। उसके बाद थर्ड स्कोप जो है, थर्ड स्कोप हम कौन सा देखते हैं? थर्ड स्कोप हम देखते हैं हमारा environmental scope के बारे में कि हमारे एनवायरनमेंट में कौन-कौन से बैक्टीरियाज हैं जो कि हमको, अ, हेल्प भी कर रहे हैं। अगर आप देखें तो environmental बैक्टीरियाज या environmental microorganisms आपकी सराउंडिंग की क्लीनिंग करने के काम में आता है। कैसे? जैसे सपोज दैट कि कोई, अ, अगर हाईवे वगैरह पे कोई एनिमल डेथ हो जाती है तो वो कहीं से भी उसको आप उठाते नहीं हैं, लेकिन वो ऑटोमेटिकली डिग्रेड होता जाता है धीरे धीरे। तो ये काम कौन करता है? ये काम करते हैं हमारे environmental microorganism. These are basically sweepers of our environment. तो environmental microorganisms are best sweeper of our microorganism, क्योंकि अगर कोई चीज़ डिग्रेड नहीं भी हो रही तो धीरे धीरे with the help of these microorganism वो उसको टोटली डिग्रेड कर सकते हैं। तो इसमें जो है हमारा थर्ड पॉइंट जो बनता है वो बनता है environmental, environmental scope के बारे में। environmental माइक्रोस्कोप जो है microbes के बारे में हम जो स्टडी करते हैं, इसके अंदर, अ, ऑल द बैक्टीरियाज, इसके अंदर all the microorganisms which can interact with our environment, which can interact with our environment, with our environment. तो ये जो है ये बेसिकली अब अपने एनवायरनमेंट में कौन-कौन इंटरेक्ट कर सकता है। जैसे अगर हम कहें तो हमारे एनवायरनमेंट में कौन सा मौजूद है, अ, राइजोबियम भी मौजूद है, नाइट्रोसोमोनास भी मौजूद है, ब्लू ग्रीन एल्गी भी मौजूद है, ठीक है। तो ये सब हमारा क्या करती है कि हमारे एनवायरनमेंट को जो है क्लीनिंग करती है। मशरूम, फंगस जो है इसको आप बोल सकते हो फंगस एक तरह का, ठीक है। इसके अलावा जो है आपका, अ, नाइट्रोबैक्टर, नाइट्रोबैक्टर ये सब आपके इसके अंदर जो आ जाएगा। इसके अलावा जो है सैक्रोमाइसिस सेरेविसी जो है ये भी आपका क्या है, environmental माइक्रो, environmental के अंदर आप कुछ भी लिख सकते हो, जितना भी microorganism है वो environmental के अंदर प्रेजेंट है, तभी तो हमें मिला है, अलग से तो हमने कुछ जनरेट नहीं किया है, ठीक है। तो ये हमारा environmental माइक्रो, अ, जो है उसका स्कोप बनता है। नेक्स्ट स्कोप जो हमारा बनता है that is the, uh, immunology. Immunology scope क्या कहता है? immunology scope बोलता है कि immunology is the study of our, uh, uh, immunology is the study of the microorganism, uh, it is the study of microorganism which can, which can boost, which can boost our, boost up our immune system, our immune system. तो यहाँ पर और, uh, we can change our immune system with the help of this microorganisms. तो अब हम हमारे microorganisms को बूस्टअप करने के लिए कौन से हैं, जैसे फॉर एग्जांपल हमारे पास, अ, वैक्सीन्स हैं, ये भी हमारा इम्यून सिस्टम बूस्टअप करते हैं। हमारी एंटीबॉडीज़ फॉर्मेशन है जो कि हमारा इम्यून सिस्टम बूस्टअप करते हैं। इसके अलावा जो है हमारे पास बहुत सारे टाइप के, अ, कह सकते हैं कि एंटीटॉक्सिन्स हैं जो कि हमारा इम्यून सिस्टम बूस्टअप करते हैं। तो इसके अंदर जिस तरह से हम बना सकते हैं प्रोडक्शन, अ, जैसे हम वैक्सीन्स के प्रोडक्शन के लिए हम बात करें तो वैक्सीन्स के प्रोडक्शंस के लिए जैसे आपका कैसा, अ, इसमें अपन बात कर सकते हैं पोलियो वैक्सीन। पोलियो वैक्सीन जो है वो आपका किससे बनाया गया है, पोलियो वायरस से ही बनाया गया है। ये एक तरह का पोलियो, जो पोलियो वायरस है या किसी भी वा-, कोई जो वैक्सीन है वो कैसे बनाई जाती है, किसी भी माइक्रोबियल सिस्टम को जो वो डिजीज़ कर रहा है उसकी पैथोजेनेसिटी को किल किया जाए और फिर हमारी बॉडी में इंजेक्ट किया जाए, तो उस तरीके से जो वैक्सीन का फॉर्मेशन किया जाता है। तो जैसे पोलियो वैक्सीन है तो वो जो है आपका बनाया जाता है। इसके अलावा जो है आपका माइकोबैक्टीरियम टिटनी, माइकोबैक्टीरियम टिटैनी जो है वो आपका, अ, अ, टिटैनी जो है वो आपका कौन सी डिजीज़ करता है, टिटेनस करता है। और इसी से ही हम क्या बनाते हैं, टिटनस, टिटनस टॉक्साइड बनाते हैं। इसके अलावा यहाँ पर टिटनस टॉक्साइड बनाते हैं। इसके अलावा जो है आपका बीसीजी, बैसिलस कॉल्मेटी गोरिन, ये तीन साइंटिस्ट थे जिन्होंने, अ, ये, अ, बीसीजी का टीका ईजाद किया था। बेसिकली बीसीजी का टीका क्या है आपका, ट्यूबरकुलोसिस और आपका, अ, अ, कह सकते हैं ये आपका टीबी जो है उसके इलाज के लिए, और पहले काली खांसी बहुत चलती थी उसके लिए ये करा जाता है। बीसीजी का टीका आज भी लगाया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये है आपका immunology सिस्टम में। इसके अलावा कई सारे जो आपके एंटीटॉक्सिन्स होते हैं, एंटीटॉक्सिन या एंटी सीरा डेवलपमेंट में भी इसका काम में आता है। एंटी सीरा, टिटनस सीरा, ये सब बनाने में, अ, जो है आपका रेबीज़ वैक्सीन, रेबीज़ वैक्सीन जो है रैप्डो वायरस, रेबीज़ किससे होता है, रैप्डो वायरस से, ये होता है आपका रैप्डो वायरस से। और इसको किल करने के लिए जो रेबीज़ के वैक्सीन है वो इसी से बनाए गए हैं। तो ये रेबीज़ एंटीटॉक्सिन्स या एंटीटॉक्सिन्स भी बनाए जाते हैं इससे, है ना। उसका जो वैक्सीन है वो भी इससे बनाया जाता है। इसके अलावा जो है आपका immunology के लिए कई सारी एंटीबायोटिक्स के लिए भी ये हम एंटीबायोटिक्स भी क्या करती हैं, हमें किल, आ, हमें जो है बचाती है microorganism से। तो एंटीबायोटिक्स के अंदर सब, सब बच्चों ने पढ़ रखा है कि सबसे पहली जो एंटीबायोटिक्स थी वो ब-, कौन, किसने बनाई थी, आ, कौन सी ढूंढी गई थी, पेनिसिलिन। और पेनिसिलिन कौन सी उसकी फंगस स्पीसीज से ली गई थी, पेनिसिलिन नोटेटम। इसके अलावा स्ट्रेप्टोमाइसिन जो एंटीबायोटिक है, स्ट्रेप्टोमाइसिन, ये आपका किससे हो जाएगा, स्ट्रेप्टोमाइसिस ग्राइसियस से, स्ट्रेप्टोमाइसिस ग्राइसियस से ये बन जाता है, ठीक है। तो इसके अलावा जो आपका बहुत सारे जो वैक्सीन्स हैं, एंटीबायोटिक्स हैं, ये सब हमारे इम्यूनोलॉजिकल सिस्टम को क्या कर रही हैं, बूस्टअप करती हैं। इसके अलावा अब जो नेक्स्ट स्कोप है जो अब हम पढ़ेंगे, that is the, uh, medical scope. Medical scope हमने कहा है कि बहुत, अ, ज़्यादा है। मेडिकल स्कोप क्या है, बहुत ज़्यादा है। क्यों? क्योंकि अगर, अगर microorganism नहीं होते तो ये सब खोज भी नहीं होती है वैक्सीन्स वगैरह की, और ये सब हमारे इंस्ट्रूमेंट को स्टरलाइज करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती। तो नेक्स्ट अब हम फिफ्थ नंबर पे पढ़ लेते हैं हमारा माइक्रो, अ, या कह सकते हैं मेडिकल जो इसका, अ, स्कोप है। मेडिकल स्कोप क्या है? Medical, uh, it is the study of the microorganism in which we study the, uh, uh, use the, uh, microbial system in the biochemical test, in the biochemical test. इसके अलावा, अ, जो है बैक्टीरियल टेस्ट के अंदर, ठीक है। इसके अलावा जो है एंटीबायोटिक टेस्ट, एंटीबायोटिक टेस्ट के अंदर भी हम इसको यूज़ करते हैं। इसके अलावा डायग्नोस्टिक टूल्स के अंदर हम यूज़ कर सकते हैं, डायग्नोस्टिक टूल्स के अंदर, और उसके अलावा कर सकते हैं ट्रीटमेंट में माइक्रो मेडिकल का स्कोप बनता है। तो इसके अंदर हम किस किस की स्टडी करते हैं, बेसिकली जो भी आपके मेडिकल और immunology कहीं ना कहीं, अ, सिमिलर चीज़ें हैं। तो यहाँ पर हम ये बात कर सकते हैं we can study the all the microorganism which can produce the disease also. अब डिजीज़ कौन-कौन सी हो सकती हैं? डिजीज़ बहुत तरह की होती हैं, जैसे आपकी viral disease, bacterial disease, fungal disease, ठीक है। तो ये सब जो है आपकी, अ, प्रोटोजोअल डिजीज़, ठीक है, ये सब जो डिजीज़ है आपकी, ये सब किस किस किसके अंदर स्टडी करते हैं हम? मेडिकल सिस्टम, मेडिकल स्कोप के अंदर। इसके अलावा इसके अंदर हम ये सब स्टडी तो करते ही हैं, लेकिन हम इनका क्योर कैसे किया जाए, इनका ट्रीटमेंट कैसे किया जाए, वो भी हम सारा स्टडी करते हैं। अब यहाँ पर मेडिकल के बाद का जो स्कोप बनता है वो हमारा होता है जेनेटिक इंजीनियरिंग। वो भी आजकल के एस्पेक्ट में हम कह सकते हैं कि बहुत इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि जेनेटिक इंजीनियरिंग बेसिकली कई सारी चीज़ों को आ, कह सकते हैं कि बहुत इजी बना दिया है। सबसे पहली बात कि जेनेटिक इंजीनियरिंग क्या कहता है, जेनेटिक यानी जीन से रिलेटेड है, इंजीनियरिंग मतलब काट छाट, क्योंकि इंजीनियर वर्ड तोड़फोड़, ठीक है। तो ऐसा कुछ हमने किया है इसके अंदर कि हमारे जीन्स के अंदर कुछ मॉडिफिकेशंस किए हैं। जैसे अभी हमने डिस्कस किया कि ट्रांसजेनिक प्लांट्स बनाए हैं, सेम उसी तरीके से यहाँ पर जो जेनेटिक इंजीनियरिंग है इसके अंदर हम क्या करते हैं कि पहले माइक्रोबियल, माइक्रोबियल जीन्स के अंदर चेंज करते हैं और फिर उन जीन्स से हम रिक्वायर्ड प्रोडक्ट बनाते हैं। इन जेनेटिक इंजीनियरिंग के अंदर हम जो बहुत ज़्यादा बैक्टीरिया यूज़ करते हैं वो यूज़ करते हैं हम ई कोलाई। इस्टीरिया कोलाई को हम बहुत यूज़ करते हैं। इस्टीरिया कोलाई को हमेशा उसका कट लगाया, जैसे उसका जो जेनेटिक, एक्स्ट्रा जेनेटिक मटेरियल है जिसको हम बोलते हैं प्लाज्मिड, और उस प्लाज्मिड में कट लगाया, यहाँ से जैसे कट लग गया तो उसके बाद जो रिक्वायर्ड पीस है, जो जीन है, सपोज दैट कि मेरे अंदर कोई जीन एब्सेंट है और मुझे मेरी बॉडी में वो जीन डालना है, तो क्या किया जाता है कि इसके लिए जेनेटिक इंजीनियरिंग की हेल्प ली जाती है। तो जो बैक्टीरिया है उसका जेनेटिकल जो है ट्रांसफॉर्मेशन किया जाता है, उसके बैक्टीरिया, अ, प्लाज्मिड के अंदर जो कि उसका एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल मटेरियल है उसमें वो जीन डाली जाती है। सपोज इंसुलिन की जीन डाल रहे हैं, ये इंसुलिन की जीन इसमें लाइगेट कर दी और फिर इसको दोबारा किसी बैक्टीरिया में डालकर, है ना, ये दोबारा किसी बैक्टीरियल सेल में डाल दिया जाता है। और इस बैक्टीरियल सेल में जब ये डाला जाता है तो जब ये बैक्टीरिया से एक से दो, दो से चार, जब इस तरह से मल्टीप्लाई होंगे, क्योंकि बैक्टीरिया की मल्टीप्लिकेशन रेट बहुत ज़्यादा होती है, तो जब ये इस तरह से मल्टीप्लाई होंगे तो ऑटोमेटिकली ये जो सिस्टम है ये जो है डबलेट हो जाएगा। तो जीन्स को ऐसे लैब के अंदर बढ़ाना मुश्किल काम है और कह सकते हैं एक्सपेंसिव भी है, लेकिन बैक्टीरिया के अंदर डाल के ईजी है। और फिर जब ये प्रॉपर प्रोडक्ट बन जाएगा तो फाइनली मेरी बॉडी में डाल दिया जाएगा। तो ये सब चीज़ जो है ये इसके लिए जेनेटिक इंजीनियरिंग की हेल्प ली जाती है और इसके अंदर बहुत सारे बैक्टीरियाज की हेल्प ली जाती है। इसके अलावा यहाँ पर जो ये कट किया गया है, ये कट किया जाता है बहुत सारे रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स की हेल्प से, रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स की हेल्प से। और ये जो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स होते हैं, ये रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स किससे रिसीव किए जाते हैं? ये सब रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स, अ, बैक्टीरिया से ही और अलग-अलग कह सकते हैं माइक्रोबियल सिस्टम से ही सेपरेट किए जाते हैं। जैसे आपका अगर हम बात करें तो इसके अंदर, अ, जैसे आपका, अ, ई कोलाई से पी, अ, ई कोलाई से सेपरेट किया जाता है, आपका हेमोफिलस से सेपरेट किया जाता है, है ना, और बेसिलस बेसिलस इन्फ्लुएंजिया से सेपरेट कर सकते हैं। तो ये जेनेटिक इंजीनियरिंग से भी हम बहुत ज़्यादा कह सकते हैं कि जेनेटिक इंजीनियरिंग के अंदर microbiology का बहुत ज़्यादा स्कोप है। अब हम लास्ट स्कोप जो पढ़ रहे हैं that is the industrial. Industrial level पे किसी भी चीज़ की कोई भी लिमिट नहीं है। क्यों? क्योंकि industrial scope एक ऐसा स्कोप है जहाँ पर आप विटामिन्स की स्टडी भी करेंगे, मतलब इंडस्ट्री में विटामिन भी बनाए जा रहे हैं microorganism से, इंडस्ट्री के अंदर फर्मेंटेशन से अल्कोहल भी बनाया जा रहा है, इंडस्ट्री के अंदर वैक्सीन्स बनाए भी जा रहे हैं, इंडस्ट्री के अंदर इफ्लुएंट्स को जो है न्यूट्रलाइज भी किया जा रहा है, तो उसके अंदर कह सकते हैं भरमार है। तो अब लास्ट स्कोप जो है हमारा कि वो कौन सा है आपका industrial scope. Industrial scope कैसा है कि industrial scope में हम उन स्टडी करते हैं, we can study the microorganism which can use in the production of industrial level. अब industrial लेवल पे कोई भी प्रोडक्शन हो, फॉर एग्जांपल जैसे आपका अल्कोहल प्रोडक्शन, अल्कोहल प्रोडक्शन के लिए क्या यूज़ किया जाता है आपका सैकेरोमाइसिस, ये सबसे बेस्ट एजेंट है, सैकेरोमाइसिस सेरिविसी ये यूज़ किया जाता है, सैकेरोमाइसिस सेरिविसी। इसके अलावा जो है इंडस्ट्री के लिए जैसे एसिड के अंदर प्रोडक्शन, जैसे एसिड प्रोडक्शन जो है अल्कोहल प्रोडक्शन में फर्मेंटेशन में यूज़ किया गया है। सिट्रिक एसिड प्रोडक्शन में सिट्रिक एसिड जो है आपका सिट्रिक एसिड प्रोडक्शन के अंदर क्या यूज़ किया जाता है, ऑर्थोबैक्टर यूज़ किया जाता है, ऑर्थोबैक्टर, ऑर्थोबैक्टर यूज़ किया जाता है। इसके अलावा एसिड, ये तो आपका अल्कोहल हो गया। दूसरा आपका एसिड प्रोडक्शन, एसिड के अंदर पहला सिट्रिक एसिड और जो है एसिटिक एसिड, एसिटिक एसिड के अंदर एसिड के अंदर Acetobacter, Acetobacter aceti, Acetobacter aceti use किया जाता है, एसिटोबैक्टर एसिटाई यूज़ किया जाता है। इसके अलावा जो है अमीनो एसिड प्रोडक्शन में भी यूज़ किया जाता है, अमीनो एसिड थर्ड जो है ये कह सकते हैं अमीनो एसिड प्रोडक्शन में। अमीनो एसिड बहुत इंपॉर्टेंट है प्रोटीन के एस्पेक्ट में। तो अमीनो एसिड जैसे आपका लाइसिन का प्रोडक्शन है, लाइसिन जो है इसका किया जाता है कॉर्नी बैक्टीरियम से, कॉर्नी बैक्टीरियम से इसका प्रोडक्शन, कॉर्नी बैक्टीरियम से इसका प्रोडक्शन किया जाता है। कॉर्नी बैक्टीरियम पूरा नाम glutamicum, glutamicum, lysine and glutamic acid, ये दो हैं इसके ग्लूटेमिक एसिड, ठीक है। तो जैसे alcohol production, acid production, amino acid production, इसके अलावा जो है आपका विटामिन, विटामिन जैसे है आपका विटामिन प्रोडक्शन, विटामिन प्रोडक्शन में आप क्या कर सकते हैं, जैसे आपका राइबोफ्लेविन, राइबोफ्लेविन जो विटामिन है, वो आपका कौन सा है, वो आपका अस्बिया गोस्पी, ये आपका है अस्बिया गोसिपाई, गोसिपाई ये आपका क्या है, एक तरह का फंगस है। ये जो है राइबोफ्लेविन के प्रोडक्शन में यूज़ किया जाता है। एसिड के अंदर अपन एक एग्जांपल lactic acid का और दे सकते हैं। lactic acid के प्रोडक्शन के लिए ल्यूकोनॉस्टॉक यूज़ किया जाता है, ल्यूकोनॉस्टॉक यूज़ किया जाता है। तो बहुत सारे ऐसी चीज़ें हैं जो कि यूज़ की जाती हैं और जनरेट की जाती हैं, जैसे इंसुलिन वगैरह का प्रोडक्शन जो है, जो कि जेनेटिक इंजीनियरिंग के अंदर भी है और इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन के अंदर भी है। जैसे इंसुलिन का प्रोडक्शन, इंसुलिन, इंसुलिन के अंदर ई कोलाई का यूज़ किया जाता है। इसके अलावा एंटीबायोटिक्स का प्रोडक्शन, एंटीबायोटिक्स का प्रोडक्शन जो कि हम कह सकते हैं कि जैसे आपका एंटीबायोटिक जो है आपका पेनिसिलिन, पेनिसिलिन तो ये किससे बनाया जाएगा, पेनिसिलिन नोटेटम। इसके अलावा जो है आपका अभी अपन ने पढ़ा स्ट्रेप्टोमाइसिन, स्ट्रेप्टोमाइसिन ये किससे बनाया जाएगा, स्ट्रेप्टोमाइसियस, स्ट्रेप्टोमाइसियस माइसिस ग्राइसियस से, स्ट्रेप्टोमाइसियस ग्राइसियस से। इसके अलावा हम ये भी देख सकते हैं कि कौन सा है, जैसे एंजाइम प्रोडक्शन, एंजाइम बहुत इंपॉर्टेंट है। एंजाइम का अगर हम देखें तो बेसिकली एंजाइम्स क्या है, बेसिकली प्रोटीन है, और प्रोटीन हमेशा कह सकते हैं बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होता है। तो फॉर एग्जांपल जैसे अगर आप मछली लेने जाएंगे तो वो तीन सौ रुपये किलो आएगा, लेकिन आप नॉर्मल सब्जी लेने जाएंगे तो पचास रुपये किलो आएगा। तो क्यों, बेसिकली क्या है वो सोर्स प्रोटीन का है। तो जो इंडस्ट्रीज़ एंजाइम बनाती हैं उनको, उनका जो प्रोसेस होता है वो काफ़ी एक्सपेंसिव होता है। तो उस प्रोसेस को कम करने के लिए आप किसकी किसकी हेल्प ली जाती है, जो है अलग अलग microorganisms की हेल्प ली जाती है। तो हम ये बोल सकते हैं कि इसके इंडस्ट्रियल स्कोप में एसिड प्रोडक्शन एक आ, कह सकते हैं कि एक इंडस्ट्रियल जो है स्टेप है। तो इसके लिए अलग अलग जैसे अपन बोल सकते हैं कि जो इन्वर्टेज एंजाइम है, इन्वर्टेज एंजाइम के प्रोडक्शन में कौन सा यूज़ करते हैं, सैकेरोमाइसिस, ये वापस से इसी को ही आप लिख सकते हैं, सैकेरोमाइसिस सेरिविसी, ये इन्वर्टेज प्रोडक्शन में यूज़ किया जाता है। इसके लिए, इसके अलावा एक और एग्जाम्पल है आपका जैसे बीटा गैलेक्टोसाइडेज, कौन सा है, बीटा गैलेक्टोसाइडेज। बीटा गैलेक्टोसाइडेज जो है, बीटा गैलेक्टोसाइडेज के लिए जो प्रोडक्शन किया जाता है वो ई कोलाई, इस्टीरिया कोलाई के थ्रू किया जाता है। पेनिसिलिनेज, ये आपका पेनिसिलिनेज, ये ये जो एंजाइम होता है ये आपका bacillus cereus, bacillus cereus, bacillus cereus सेरेसस के थ्रू किया जाता है। इसके अलावा जो है आपका लाइपेज, लाइपेज एंजाइम जो है, लाइपेज आपका लाइपेज एंजाइम जो किया जाता है वो राइजोपस की हेल्प से किया जाता है, राइजोपस की हेल्प से। तो ये हमारा इंडस्ट्रियल स्कोप हुआ। अब बेसिकली ये जो स्कोप है ये जो मैंने एग्जांपल्स बताए हैं उतने ही नहीं है सफिशिएंट, और यही कह सकते हैं कि केवल उतना ही माइक्रोबियल सिस्टम नहीं है, ऐसे ना जाने कितना माइक्रोबियल सिस्टम है जो कि इन फ्यूचर पढ़ा जाता है और आपका जब आप डिटेल स्टडीज़ में करेंगे तब जाके पढ़ते पढ़ते हैं। अभी तो ये है कि स्कोप है तो हमें कोई इनिशियल लेवल इसको समझाना है, फिर भी मैंने कोशिश की है, आई होप आपको समझ में आया होगा। फिर भी कोई डाउट है तो you can ask me in the comment section, और अगर आपको पसंद आया है तो hope you will like, share and subscribe.